गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि google pay account kaise banaye, उसका बैंक कैसे ऐड करें और उससे मनी ट्रांजैक्शन होता कैसे है। तो सब कुछ पता चल जाएगा इस वीडियो में, आप वीडियो में अंत तक बने रहे। और वीडियो शुरू करने से पहले आपके पास एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक Offer Claim टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुए हो तो ज्वाइन हो जाना, क्योंकि loot and earning related update वहाँ पर सबसे पहले देखने को मिलता है। तो मेक श्योर करके आप ज्वाइन हो जाइएगा। Guys Google pay account create करने के लिए सबसे पहले तो आपके पास एक google pay एप्लीकेशन होना चाहिए, नहीं है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेंगे। अगर आपके पास पहले से google pay एप्लीकेशन है तो आपको लेटेस्ट वर्जन नहीं मिलेगा, मेरे तरह इंटरफेस नहीं आएगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिल जाएगा google pay एप्लीकेशन का, उस लिंक में जाते ही आप जैसे ही डाउनलोड कर लेंगे आपको कुछ कैशबैक भी मिल जाएगा google pay से, जो आपके बैंक में क्रेडिट हो जाएगा। तो मेक श्योर करके आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेंगे। तो चलिए गाइस, मेरे पास एक लिंक है, मैं सिंपली मेरा लिंक से डाउनलोड कर रहा हूँ google pay एप्लीकेशन में। लिंक में जैसे टैप करता हूँ, टैप करने के लिए तो बोला जाएगा एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए। आप किसी भी जगह से डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि आपका ऐप स्टोर हो गया, प्ले स्टोर हो गया। मैं सिंपली मेरा जो फ़ोन का ऐप स्टोर है उससे डाउनलोड कर रहा हूँ, चाहे तो आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन आपको ये बात याद रखना होगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिल जाएगा उस लिंक से डाउनलोड करिएगा, तभी आपको कैशबैक मिल पाएगा जो आपका बैंक में क्रेडिट हो जाएगा। तो चलिए गैस, मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद यहाँ से कहेगा ओपन करने के लिए, आपको सिंपली वहाँ पर ओपन में क्लिक करना होगा। ओपन में जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको बोला जाएगा मोबाइल नंबर यहाँ पर फुलफिल कीजिए। तो मैं सिंपली यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर दे देता हूँ। मोस्टली केस में क्या होता है गैस, मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक आ जाता है, मेरे केस में भी आ गया था नीचे, इसलिए मैं वहाँ पर टैप करके नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट में क्लिक करते ही हम मुझे बोला जा रहा है कि आप जीमेल यहाँ से सिलेक्ट कीजिए। अगर आपके पास एक ही जीमेल है तो आप नेक्स्ट कीजिए, मेरे पास दो तीन जीमेल है इसलिए मैं यहाँ पर टैप करता हूँ। तो यहाँ पर मुझे बोला जा रहा है कि आप मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हो, जीमेल अकाउंट चेंज कर सकते हो। मैं सिंपली मेरा जो जीमेल अकाउंट है वो चेंज कर लेता हूँ। यहाँ मैं टैप करके आपके पास अगर दो तीन जीमेल है तो आप जीमेल अकाउंट सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर सिंपली मेरा जीमेल सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद आपको थोड़ी देर यहाँ पर वेट करना होगा क्योंकि ओटीपी आता है गूगल से। मैं यहाँ पर वेट करता हूँ, ओटीपी का वेट करता हूँ। जैसे ही ओटीपी आ जाता है यहाँ पर ऑटो वेरीफाई हो जाता है, ओटीपी इनपुट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। उसके बाद आपको बोला जाएगा पिन क्रिएट करने के लिए। मैं सिंपली कंटिन्यू करता हूँ और आपका फ़ोन का जो पासवर्ड है, मतलब आप फ़ोन अनलॉक करने के वक्त जो पासवर्ड देते हो वो आप यहाँ पर दे देंगे, नहीं तो आप फिंगरप्रिंट से भी कम चल जाएगा अगर अगर आपका फ़ोन फिंगरप्रिंट सेंसर है तो। उसके बाद आपका अकाउंट खुल जाएगा। जैसे मेरे केस में मेरा अकाउंट खुल गया, मुझे कुछ परमिशन मांग रहा है, मैं दे देता हूँ। परमिशन देने के बाद वहाँ पर प्रोफाइल वाला ऑप्शन में टैप करके मैं थ्री लाइन में टैप करता हूँ। टैप करते हुए वहाँ पर रेफर कोड बोल के आ जाएगा। रेफर कोड रेफर कोड में जैसे मैं क्लिक करता हूँ, मेरा यहाँ पर रेफर कोड आ चुका है। गाइस रेफर कोड आपको मस्ट अप्लाई करना है। Guys refer code must apply कीजिएगा। यहाँ पर आपके पास अगर रेफर कोड डालने का ऑप्शन आ रहा है तो आप रेफर कोड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। देख देख के सिंपली यहाँ पर एंटर करके अप्लाई कर दीजिए। मेरा यहाँ पर रेफर कोड ऑटोमेटिकली लग चुका है। अगर लग चुका है तो बहुत बढ़िया। बैक करने के बाद जहाँ पर लिखा है ऐड टू बैंक अकाउंट, वहाँ पर मैं टैप करता हूँ। टैप करने के बाद बहुत सारा बैंक अकाउंट यहाँ पर खुल जाएगा। मैं सिंपली मेरा बैंक जो सर्च कर लेता हूँ, मेरा बैंक पेटीएम पेमेंट बैंक है।
अगर आपका किसी दूसरा बैंक है तो आप यहाँ से सर्च कर लीजिएगा। अगर आपके पास बैंक नहीं है तो कोई बात नहीं है, ऊपर आई बटन में आप क्लिक करके देख सकते हो कि पेटीएम का सेविंग अकाउंट कैसे बनाते हैं, पेटीएम का फुल केवाईसी कैसे करते हैं। पेटीएम फुल केवाईसी करने के बाद आपका भी पेटीएम पेमेंट बैंक खुल जाएगा। तो मैं सिंपली मेरा पेटीएम पेमेंट बैंक ऑप्शन में टैप करता हूँ। टैप करने के बाद मुझे यहाँ पर परमिशन मांग रहा है। मैं जैसे ही परमिशन दे देता हूँ, देने के बाद मुझे बोला जा रहा है बैंक ऐड करने को। और गाइस मेरा यहाँ पर बैंक ऐड हो रहा है। अगर आपका अगर आप पहली बार किसी बैंक अकाउंट को मोबाइल के साथ लिंक कर रहे हो तो आपके पास से कुछ डिटेल्स भी मांग सकता है, जैसे कि आपका जो एटीएम कार्ड है उसका लास्ट छः अंक यहाँ पर डालिए और उसके बाद एटीएम कार्ड का जो वैलिडिटी है वो आप डालिए। तो आप जिस भी बैंक से आपका डेबिट कार्ड मिला है वो सिंपली आप यहाँ पर डाल देंगे। डाल देने के बाद उसका जो वैलिडिटी है वो जैसे ही डाल देंगे, डाल देने के बाद मेरे जैसा इंटरफेस आ जाएगा। वहाँ पर आपको कहेगा कि आप यूपीआई पिन क्रिएट कीजिए। आप यूपीआई पिन जैसे क्रिएट करते हो तो आपका भी बैंक सक्सेसफुली बैंक लिंक हो जाएगा मेरी तरह। मुझे यहाँ पर कंटिन्यू करने के लिए बोल रहा है, मैं सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू कर रहा हूँ। करने के बाद गाइस मेरा जो बैंक है वो सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। उसके बाद मुझे बोल रहा है कि आपका जो फुल नेम वो है वो यहाँ पर आप दीजिए। तो मैं सिंपली मेरा नाम तो लिखा हुआ था, मैं वहाँ पर ओके कर देता हूँ। देने के बाद यहाँ पर मैं फिर से एक बार चेक कर लेता हूँ मेरा जो रेफर कोड है वो सक्सेसफुली लगा हुआ है। अगर आपका रेफर कोड नहीं लगा हुआ है तो आप समझ लेना कि आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। अगर कैशबैक नहीं मिलेगा तो क्या हुआ, आपका Google pay account तो खुल जाएगा। तो चलिए मेरा सब सब कुछ है, मेरा सब सब कुछ मैं देख लिया, सब ठीक ठाक है। उसके बाद मैं यहाँ पर मनी ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिएगा मनी ट्रांजैक्शन करने के लिए नीचे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, नीचे एक ऑप्शन दिख जाएगा, वहाँ पर न्यू टू पेमेंट पर जैसे टैप करेंगे आपके पास आपके सामने बहुत सारा मेथड खुल जाएगा। आप यहाँ से बैंक में सेंड कर सकते हो मोबाइल नंबर लेकर, आप यहाँ से किसी भी माध्यम से यहाँ पर मनी ट्रांजैक्शन कर लीजिएगा। तो मैं सिंपली मोबाइल नंबर के ऊपर टैप करता हूँ। टैप करने के बाद मेरा जो फ्रेंड का नंबर है मैं सिंपली यहाँ पर डाल देता हूँ। डाल डाल देने के बाद यहाँ पर जो वेरीफाई ऑप्शन लिखा है मैं वहाँ पर टैप करता हूँ। वेरीफाई वेरीफाई में जैसे टैप करता हूँ, टैप करने के बाद मेरा जो फ्रेंड का नाम था वो आ चुका है। आने के बाद मैं सिंपली मैं सिंपली उसके अकाउंट में मनी ट्रांजैक्शन कर देता हूँ। आप जिस भी अकाउंट में मनी ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं उसका भी गूगल पे होना चाहिए और उसका भी बैंक लिंक होना चाहिए। तो मेरे फ्रेंड का Google pay account है, उसके साथ भी बैंक लिंक है, इसलिए मैं उसके पास मनी ट्रांजैक्शन कर देता हूँ। कर देने के बाद मुझे कैशबैक भी मिल जाएगा। कितना कैशबैक मिलता है वो भी आप देख लीजिए। तो चलिए मैं पे पर ऑप्शन में टैप करता हूँ। पे पर टैप करते ही मुझे यहाँ पर बोला जा रहा है कि अब अमाउंट को यहाँ पर दीजिए। मैं सिंपली एक सौ साठ रुपया ट्रांजैक्शन कर देता हूँ। आप डेढ़ सौ रुपया से ऊपर ट्रांजैक्शन कीजिएगा, उसके बाद ही आपको कैशबैक मिलेगा। तो मैं सिंपली एक सौ साठ देकर यहाँ पर जो यहाँ पर जो सेंड मनी ऑप्शन है वहाँ पर टैप कर देता हूँ। टैप करने के बाद मुझे तो बोला जाएगा यूपीआई पिन देने। यूपीआई पिन देने के लिए मेरा यूपीआई पिन पहले से ही क्रिएट था। अगर आपका नहीं है तो आप ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो कि पहली बार यूपीआई पिन कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए गैस मैं यूपीआई पिन दे रहा हूँ। देने के बाद यहाँ पर पेमेंट हो रहा है। हो सकता है गैस आपका पेमेंट फेल हो चुका है पहली बार। हो सकता है गैस आपका पेमेंट पहली बार फेल हो जाए, क्योंकि गूगल पे का सर्वर थोड़ा डाउन रहता है, बैंक का सर्वर डाउन रहता है, इसलिए पेमेंट फेल हो जाता है। तो मेरा जो पेमेंट वो सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। उसके बाद मुझे कैशबैक भी मिल गया।
मेरे मुझे एक स्क्रैच कार्ड मिल गया, उसके बाद मुझे कैशबैक मिल गया इक्कीस रुपये का। तो मैं सिंपली मेरा रिवार्ड वाले ऑप्शन में टैप करके आपको दिखा देता हूँ कि कैशबैक मुझे कितना मिला है और मुझे जो स्क्रैच कार्ड मिला है वो स्क्रैच कार्ड को स्क्रैच करके भी दिखाऊंगा आपको। तो इक्कीस रुपये तो मुझे मिल गया बिल्कुल फ्री में बैंक लिंक करते ही। अगर आप पहली बार बैंक लिंक करेंगे तो आपको भी मिल जाएगा इक्कीस रुपये। अगर आप google pay से पैसे कमाना चाहते हो तो आप Offer Claim टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि google pay से आने वाले जितने भी ऑफर होंगे सारा कुछ Offer Claim टेलीग्राम चैनल में देखने को मिलेगा। आप मेक श्योर करके Offer Claim टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपने Offer Claim टेलीग्राम चैनल में अभी तक ज्वाइन ही नहीं हुए हो तो ज्वाइन हो जाना, क्योंकि लोड और अर्निंग रिलेटेड अपडेट वहाँ पर सबसे पहले देखने को मिलता है। चलिए गाइस, मैं मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में आपके साथ, तब तक के लिए गुड बाय।